चलिए, भगवान कहते हैं, एक बात सुनाते हैं, बहुत सुंदर कहते हैं, मेरे फेवरेट श्लोक है। अनन्यश्चिंतयन्तो माम योजना पर्युपासते तेषां नित्यभुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्। किंतु जो लोग अनन्य भाव से मेरे दिव्य स्वरूप का ध्यान करते हुए निरंतर मेरी पूजा करते हैं, उनकी जो आवश्यकताएं हैं मैं उन्हें पूरी करता हूं और जो उनके पास है मैं उसकी रक्षा करता हूं। सुन लेना, ये मेरी बहुत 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 फेवरेट श्लोक है, क्योंकि भगवान एक जीवन में एक टफ टाइम से मैं गुजरी थी, तो मुझे लगा कि क्या हो रहा है, इतना साधना भजन करते हैं सब, क्या जो साधना भजन करते हैं ना उनको एक रहता है कि हमने इतना साधना भजन किया, हमको इतनी तकलीफ देखनी पड़ रही है <laughs> आता मन के अंदर। तो मैं बड़े दुख में थी और मैं जब जब ज्ञान नहीं हुआ था तब ये सुख और दुख महसूस होता था। जब तक ज्ञान खुलते नहीं है ना तब तक हम साधना करते हैं, फिर भी सुख और दुख में रहते हैं। तो ये बहुत साल पहले की बात बता रही हूँ। तो मैं ध्यान करने बैठी और अपने गुरु, जितने गुरुजन थे सबको मनाया मैंने, ये क्या चल रहा है, ये क्या खेल है, क्या देख रही हूँ, क्यों दिखा रहे हो ये दिन, आप हो कि नहीं हो। <laughs> तो उस समय पर मेरे घर में मेरी एक फ्रेंड है जो अमेरिकन जूइश है, तो वो कहीं दूसरे स्टेट में रहती थी, तो उसका एक लेटर आया। मैं पूजा करके हटी हूँ और वो लेटर आया उसका, तो उसमें कुछ श्लोक थे, तो उसमें से एक श्लोक ये था। वो उसने वो कैलीग्राफी करती थी, तो कैलीग्राफी में उसने लिख करके भेजा मेरे लिए। जस्ट उसको नहीं पता मैं किस स्थिति से गुजर रही हूँ, क्या है, उसे कुछ नहीं पता था, केवल भगवान को पता है, मेरे गुरुजनों को पता है, मुझे पता है। तो वो श्लोक जैसे आया, मैं गई मेल बॉक्स में, मैं निकाला चिट्ठी और खोला, तो ये श्लोक निकला। मुझे इतना आनंद, कभी कभी होता है ना कि वो जब आप आंसर ढूंढ रहे हो और वहां से एक आंसर मिल जाता है भगवान से, गीता के श्लोक में, जिसमें आपको आप रोज पढ़ रहे हो, लेकिन उस समय पे, उस समय पर जब आपकी टेस्टिंग टाइम होती है ना, उस समय पर भगवान की कोई वाणी आती है तो वो आपके दिल में वो बैठ जाती है। आप सबके जीवन में ऐसे ऐसे अनुभव हुए होंगे कि आप घबराए थे, आप चिंतित थे, आपको पता नहीं क्या होने वाला, लेकिन भगवान ने कहीं ना कहीं से आकर के वो एश्योरेंस दिया, किसी मुख से एश्योरेंस दिया, किसी लेटर से एश्योरेंस दिया, कहीं किसी आप चल रहे हो कहीं आपने देख लिया, आपको एश्योरेंस मिल गया। तो ये ये श्लोक वो एश्योरेंस था भगवान का कि चिंता मत कर। जो लोग अनन्य भाव से मेरे दिव्य स्वरूप का ध्यान करते हुए निरंतर मेरी उपासना करते हैं, उनकी सभी आवश्यकताओं को मैं पूरा करता हूं और उनके पास जो है उसकी रक्षा करता हूं। ये आया लेटर भगवान की तरफ से, और उसी रात को मुझे स्वप्न आया।
तो हमारे जो क्रिया क्रिया योग के जो गुरु परंपरा है, युक्तेश्वर जी, योगानंद जी के जो गुरु, योगानंद जी के गुरु स्वप्न में आए, युक्तेश्वर जी। तो स्वप्न में देख रही हूँ कि मैं एक लिफ्ट में जा रही हूँ, सामने युक्तेश्वर जी बैठे हैं घर के अंदर, किसी को कुछ बता रहे हैं, तो किसी ने मुझे बुला रहे, वो युक्तेश्वर जी है, चली जा। मैंने कहा युक्तेश्वर जी तो चले गए कब के, मैं कहाँ जाऊँ, सपने में बोल रही हूँ। मैंने कहा मैं नहीं जाने वाली यहाँ, कोई और होंगे कोई ढोंगी बाबा, ऐसे बोल रही हूँ सपने में। तो वो जो भी व्यक्ति था, जिस जो भी मेरे साथ लिफ्ट में है सपने के अंदर, उसने मुझे पुश किया कि नहीं जा बैठ उधर। तो मैं गई और गई तो युक्तेश्वर जी बोलते हैं ला तेरे हस्बैंड का कुंडली ला, मैं भी सब बदल देता हूँ। लिया उन्होंने कुंडली और लेकर के सारे ग्रहों को उन्होंने चेंज कर दिया, सारे ग्रहों को। आंख खुला तो वो स्वप्न इतना, जिस स्वप्न में कई बार मैं बोलती हूँ ना कि गुरु आए, भगवान आए, वो स्वप्न सच्चा होता है, वो झूठा सपना नहीं होता। उसके बाद जो बदला सब कुछ, मतलब जिस जितने ट्रायल में मैं थी, जिस सिचुएशन में हम थे, within one week everything just change, उल्टा। और फिर मेरे पिताजी का तीसरे दिन फोन आता है, वो बॉम्बे में थे, बोले तू चिंता मत करना, बाबा भूतनाथ जी आकर के बोल के गए हैं, <laughs> सब तेरा कल्याण हो रहा है, कुछ तेरा कहीं कुछ बिगड़ने वाला नहीं है, चिंता मत करना। तो तीन तीन तरफ से, मतलब जब आप भगवान से इतना दिल से प्रार्थना करते हो कि रास्ता दिखाओ, भगवान हर तरफ से आके आके आपको हिम्मत दिलाते हैं। जब बोलते हैं ना मैं तुम्हारा मित्र हूँ, तो भगवान मित्रता निभाते हैं। फिर मैं अगले दिन गई, हमारे यहाँ योगानंद जी का आश्रम है, तीन आश्रम जो है, मैं कैलिफोर्निया में जहाँ रहती हूँ, तीनों आश्रम यहीं पर है, मेरे घर के 45 मिनट के ड्राइव पे तीनों आश्रम बड़े बड़े उनके। तो मैं गई मदर सेंटर गई, जाकर के उनको मैं थैंक यू बोली, दिल से अपना प्यार दिखा के आई, उन्होंने इतना संभाला। तो ये गुरुजन है। तो यहाँ पर जो ये शब्द है योग क्षेमम वहामी हम, आप जानते हो ना एल आई सी, इंडिया का जो एल आई सी है, लाइफ इंश्योरेंस, तो एल आई सी का ये स्लोगन है योग क्षेमम वहामी हम। ये कहाँ से आया एल आई सी का स्लोगन? गीता से आया है। एल आई सी वही करती है ना, लाइफ इंश्योरेंस आपको हिम्मत देती है ना, आप चले भी गए तो आपके घर वालों को चिंता करने की जरूरत नहीं है, आपने जो अमाउंट दिया है वो आपके घर वालों के काम आएगा। इंश्योरेंस है ना वो आपका, हमारा सबसे बड़ा इंश्योरेंस है भगवान श्री कृष्ण। दुनिया में कैसी भी परिस्थिति हो जाए आपके जीवन की, ये मित्र, ये लाइफ इंश्योरेंस, यही हमारा है सब कुछ। योगक्षेमम वहामी हम, ये हमारी भी चिंता करेगा, हमारे परिवार की भी चिंता करेगा, जो भी है सबका हमारा ये मित्र, हमारा ये सुहृत, ये सबका लाइफ इंश्योरेंस है। योगक्षेमम वहामी हम, जो आपके पास है उसकी भी रक्षा करता है। ये मत कभी चिंता करना कि आपका सब चीज चला गया, नहीं, ये रक्षा करते हैं। और जो आपको चाहिए, जब कभी भी चाहिए, जरूरत पड़ेगी, ये देते हैं, निश्चित देते हैं। इस श्लोक को आप लोग मान लो भगवान का शब्द, भगवान की ये का ये वचन है, लेकिन एक ही कंडीशन है, अन्य रूप से इनकी भक्ति करो, इनका हाथ पकड़े रहो, छोड़ना मत, इनके चरण पकड़े रहो, छोड़ना मत, ठीक।